केंद्र जल्द ही बफर स्टॉक के लिए खाद्यान्न खरीद के काम में एफसीआई और अन्य सरकारी एजेंसियों के साथ निजी कंपनियों को आमंत्रित करेगा। एफसीआई और दूसरी सरकारी एजेंसियाँ भी खरीदारी करेंगी और निजी कंपनियाँ भी करेंगी। खरीद लागत घटाने के लिए निजी कंपनियाँ आमंत्रित होंगी। केंद्र ने राज्य सरकारों को इस संबंध में चिट्ठी भेजी है। खाद्यान्न मुख्य रूप से चावल और गेहूँ सीधे किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदा जाता है और गरीबों को कल्याणकारी योजनाओं के तहत इसका वितरण किया जाता है। चावल और गेहूँ की खरीद MSP पर की जाती है। खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने कहा है कि सिर्फ एफसीआई और राज्य एजेंसियाँ ही नहीं, बल्कि खाद्यान्न खरीद प्रक्रिया में निजी कंपनियाँ भी होंगी। निजी कंपनियाँ अधिक कुशलता से खरीद करने में सक्षम हैं। अगले सत्र से खरीद के लिए निजी कंपनियाँ भी आमंत्रित होंगी। इसके लिए केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को निर्देश भी दे दिए हैं। उन्होंने आगे कहा है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अनाज सम्मेलन की अपनी यात्रा में उन्होंने पाया कि निजी कंपनियाँ अधिक कुशलता से खरीद का काम कर रही थी। अगर निजी कंपनियाँ मौजूदा एजेंसियों की तुलना में कम लागत पर और अधिक कुशलता से खाद्यान्न खरीदती हैं तो इसमें सरकार का, सरकार को कोई समस्या नहीं। आगे उन्होंने कहा कि हमने राज्यों को लिखा है कि सरकार एफसीआई और राज्य एजेंसियों के अलावा निजी क्षेत्र को खरीद प्रक्रिया में लाना चाहती है। एफसीआई और अन्य सरकारी एजेंसियाँ बफर स्टॉक के लिए सालाना लगभग 900 करोड़ टन अनाज की खरीदी करती हैं, जबकि 6 करोड़ टन की मांग होती है। राज्य सरकारों को स्पष्ट रूप से कहा गया है कि केंद्र सरकार दो फीसद से अधिक का आकस्मिक खर्च वहन नहीं करेगी। Bureau report, market times TV.